हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifi study पर, और आप लोग इस समय जुड़े हुए हैं wifistudy 2.0 official YouTube channel पर। तो एक बार जल्दी से सभी विद्यार्थी लोग भैया session को शेयर कर दीजिएगा, session को लाइक कर दीजिएगा और फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेहतरीन तरीके से हम लोग यहाँ पर एक बेहतरीन session डिस्कस करने वाले हैं जो आपके हर एक एग्जाम के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले सभी विद्यार्थी लोग एक बार session को भैया शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर कोई आप लोगों के मन में प्रश्न है, कोई भी प्रश्न आप लोग पूछना चाहते हो तो आप लोग भैया प्रश्न जरूर यहाँ पर पूछ लेंगे। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन है, चाहे मॉर्निंग session से है या आपके पास में कोई क्वेश्चन है, तो एक बार जल्दी से फटाफट से भैया पूछ लेंगे सारे के सारे विद्यार्थी। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर फॉलो करोगे सभी विद्यार्थी, और फॉलो करना है आलोक कुमार बाजपेयी के नाम से, तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आप लोगों को अनअकैडमी लर्नर ऐप पर जरूर मिलेगा। तो आप सभी लोग मुझे फॉलो कीजिएगा और मेरी सारी क्लासेस वहां पर फ्री क्लासेस सभी लोग करिए। और ए बी सर टेन कोड लगाना है, अगर किसी भी कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना है तो भैया A B sir ten code लगा करके सब्सक्रिप्शन लेना है, इससे आप लोगों को डिस्काउंट निश्चित रूप से मिलने वाला है। और ये आपका कोई भी टेस्ट सीरीज आप लोग एकदम फ्री में प्राप्त कर सकते हो, ठीक है, चाहे क्वांट की है, स्टैटिक जीके की है, या वो आपकी मैथ्स की है, या वो आपका रीजनिंग की है, कोई भी आप यहाँ से टेस्ट सीरीज एकदम फ्री प्राप्त कर सकते हैं। आइकॉनिक फीचर्स में आपको हर एक चीज़ प्रायोरिटी बेसिस पर मिलेगी, सारे डाउट सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट के द्वारा आपको क्लियर किए जाएँगे। तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने के लिए भी ए बी सर टेन कोड ही लगाना है सभी विद्यार्थियों को। और ये रेज हैंड का प्रयोग जरूर कीजिए जब भी आप अनअकैडमी लर्नर ऐप पर क्लास करते हैं, और रेज हैंड का प्रयोग करके सीधे एजुकेटर महोदय से बातचीत करके बहुत सारे प्रश्नों को आप लोग यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। और आज का डाउट बाय अनअकैडमी पर अपना क्वेश्चन यहाँ पर इमेज फॉर्म में सेंड कीजिए, आंसर आप लोगों को इंस्टेंट मिलेगा। और कोई भी विद्यार्थी है भैया देखो कोड सभी को यही लगाना है, ठीक है भाई, चाहे प्लस कोर्स की बात हो या आइकॉनिक कोर्स की बात हो, सभी विद्यार्थी लोग कोड एक ही लगाइएगा, A B sir ten code लगाना है, ठीक है। और ये आपका बेहतरीन ऑफर है, छः महीने का एक्सटेंशन मिलेगा एक साल या एक साल से ऊपर का सब्सक्रिप्शन लेने पर, और साथ में डिस्काउंट भी मिलने वाला है। अगर आप सभी लोग भैया A B sir ten code का प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से ऐसा होगा। पहला सवाल है, एंजल जलप्रपात भैया कहां पर स्थित है?
फटाफट आंसर करोगे। एंजल जलप्रपात जो है वो आपका कहां पर स्थित है? फटाफट आंसर कीजिए सभी लोग तेजी से। क्या सही उत्तर होगा? एंजल जलप्रपात जो है वो आपका कहां पर स्थित है? बिल्कुल भैया है एनडीए के लिए भी निश्चित रूप से है। लवी लवकुश, देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है। एंजल जलप्रपात, ये जो जलप्रपात है यह सबसे ऊंचा जलप्रपात है, सबसे ऊंचा जलप्रपात है। कहां पर है? तो ये Venezuela, South American country Venezuela में स्थित है। अर्जेंटीना में एक घास के मैदान है, उन घास के मैदानों को पंपास बोलते हैं, अर्जेंटीना के घास के मैदानों को। कनाडा जो है विश्व में सबसे लंबी, सबसे लंबी तटरेखा अगर पूछी जाएगी तो आपकी कनाडा की हो जाती है, सबसे लंबी तटरेखा। ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना है और वियना में IAEA international atomic energy agency का हेडक्वार्टर है। और वियना शहर जो है ये आपका डेन्यूब नदी के किनारे स्थित है। ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर हुआ भैया पहला सवाल? सभी लोगों को एक बार यस कर देंगे अगर पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, लांबड़ी जनजाति किस राज्य में नहीं पाई जाती? लांबड़ी ट्राइब ये आपकी किस राज्य में नहीं पाई जाती, आप लोगों को बताना है। बोलो भाई फर्स्ट, सारे लोग आंसर करोगे तेजी से एक बार, फटाफट आंसर कीजिए और सारे लोग शेयर कीजिएगा भाई session को। लांबड़ी ट्राइब की बातचीत हो रही है और लांबड़ी ट्राइब आपकी नहीं पाई जाती है तमिलनाडु में, बाकी आंध्र प्रदेश में भी है, महाराष्ट्र में भी है, कर्नाटक में भी। अब यहां पर इनसे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, जैसे आंध्र प्रदेश जो है यह भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य है, भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य। आंध्र प्रदेश की जब भी हम लोग बातचीत करते हैं तो यहां पर एक तंबाकू अनुसंधान संस्थान है राजमुंद्री में, ये आप लोग याद रखिएगा। तमिलनाडु की बात करते हैं तो यहाँ का नृत्य जो है करागम बहुत प्रसिद्ध है। उसके बाद में भरतनाट्यम ये इससे भी ज्यादा प्रसिद्ध है तमिलनाडु का। कर्नाटक की बात करेंगे, यहाँ की भाषा कन्नड़ है और कर्नाटक का एक बहुत प्रसिद्ध डांस है यक्षगान, ये भी आपको याद रखना है। सारे पॉइंट देखो, जो ऑप्शंस हैं उनसे जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं वो जरूर कोशिश करिए आप लोग हमेशा पेपर सॉल्व करते समय, ताकि आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस यहां से फंसे। भारत के पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? आंसर कीजिएगा भाई।
बोलिए सारे लोग एक बार तेजी से भैया, सभी लोग हर एक जगह पर session को शेयर जरूर कर देंगे, सभी विद्यार्थी जितने लोग हैं। देखो सबसे पहले जो कार्यवाहक राष्ट्रपति थे उनका नाम था वराहा वेंकट गिरी साहब। लेकिन अगर सवाल पूछा जाएगा पहले मुस्लिम कार्यवाहक राष्ट्रपति तो मोहम्मद हिदायतुल्लाह। अगर पूछा जाएगा पहले मुस्लिम राष्ट्रपति तो आप कहोगे जाकिर हुसैन साहब। ठीक है भाई, याद रहेगा, पहले मुस्लिम कार्यवाहक राष्ट्रपति हिदायतुल्लाह, पहले मुस्लिम राष्ट्रपति जाकिर हुसैन, पहले कार्यवाहक तो बीबी गिरी साहब। ठीक है, जाकिर हुसैन साहब की अगर हम बात करते हैं, इनको उन्नीस में भारत रत्न से नवाजा गया। ठीक है भाई, चलिए अगला सवाल है, कैल्विन स्केल में मानव शरीर का तापमान कितना होता है? कैल्विन स्केल में फटाफट आंसर करोगे भाई। कैल्विन स्केल में बच्चे मानव शरीर का तापमान कितना होता है? देखो बहुत बढ़िया सवाल है, कैल्विन पैमाने में पूछा गया है। मानव शरीर का तापमान सेल्सियस में सैंतीस, फ़ारेनहाइट में अट्ठानवे दशमलव छह, कैल्विन में आपका हो गया 310। तो आंसर कितना हो गया? 310 केल्विन। फ़ारेनहाइट भी याद कर लीजिए कितना होता है, सेल्सियस में भी याद कर लो भैया कितना होता है, याद रहेगा। ठीक है, अगला सवाल, जब एक गैस को द्रव में बदलते हैं तो उस प्रक्रिया को हम लोग कंडेंसेशन कहते हैं, या वाष्पीकरण, या निक्षेप, या सबमिलेशन, या यानी कि ऊर्ध्वपातन। सब्लिमेशन बोलते हैं या कंसन या कंडेंसेशन बोलते हैं, क्या बोलते हैं भाई? देखो सब्लिमेशन तो एकदम नहीं होगा, ऊर्ध्वपातन का एकदम डेफिनेशन अलग होता है, इसका हो जाएगा कंडेंसेशन यानी कि संघनन। अगला सवाल है, सबसे छोटा उपग्रह कौन सा? देखो ग्रह कितने हैं? आठ। सबसे बड़ा, ऐसा नोट कर लेना, सबसे बड़ा कौन सा है? तो आप कहोगे यार बृहस्पति है। फिर सबसे छोटा कौन सा है? तो सबसे छोटा बुध है। फिर सबसे अधिक उपग्रह वाला, सबसे अधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? तो आप कहोगे शनि है। ठीक है भाई, याद रहेगा। तो सबसे छोटा उपग्रह पूछा गया है किस ग्रह का है, तो सबसे छोटा उपग्रह आपका मंगल का है और वो डीमोस है। और सबसे बड़ा उपग्रह किसका है? बृहस्पति का है। और कौन सा है? गैनीमेडे, ये सबसे बड़ा उपग्रह है। शुक्र को भोर का तारा, सांझ का तारा, चमकीला ग्रह कहते हैं। ठीक है, और बुध सबसे छोटा ग्रह है भाई, याद रखना है। मंगल को लाल ग्रह कहते हैं। ये देखो चार आंतरिक ग्रह हैं, कौन कौन से? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये चार आंतरिक ग्रह हैं। खगोलीयविद उनको स्थलीय ग्रह कहते हैं क्योंकि उनके पास ठोस चट्टानी सतह है जो पृथ्वी पर रेगिस्तान और पहाड़ी क्षेत्रों के समान है। अगला सवाल है, वेली झील किस राज्य में स्थित है? फटाफट आंसर करोगे भाई। पवन कुमार, कावेंद्र, बरखा वर्मा, सारे लोग एक बार शेयर जरूर कर देना भाई session को।
हर एक हमारे प्यारे विद्यार्थी शेयर जरूर कर दीजिएगा। आंसर कीजिए, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। बेहतरीन क्वेश्चन है भाई, देखो बेहतरीन। वेली झील जो है ये किस राज्य में स्थित है? वेली, वेली झील की जब भी हम लोग बातचीत करते हैं तो ये जो वेली झील है ये आपकी स्थित हो जाती है केरला में। एक और झील है बेम्बनाद, ये भी भैया केरला में स्थित है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं, कोविड 19 का 100% टीकाकरण करा दिया, ऐसा सरकार का कहना है। दूसरी बात उसने कहा हमने अपने यहाँ 100% एलपीजी कनेक्शन दे दिया, ऐसा सरकार का कहना है वहां की। बंदर को वर्मिंग एनिमल डिक्लेयर किया था, हिंसक जानवर। ठीक है, इसके अलावा जयराम ठाकुर यहाँ के चीफ मिनिस्टर हो जाते हैं। आलू अनुसंधान संस्थान हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। चवालीसवें संविधान संशोधन के तहत कानूनी अधिकार क्या बन गया? शिक्षा का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, न्यायिक उपचार का अधिकार या काम का अधिकार? क्या आंसर होगा भाई? बोलिए। उदय, आंसू, पवन, जितने लोग जुड़े हुए हैं फटाफट आंसर करोगे भैया। बेहतरीन क्वेश्चन है। देखो चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ 1978 में, संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया और उसको एक लीगल राइट घोषित कर दिया गया, आर्टिकल नंबर 300 ए में शामिल कर दिया गया, यानी कि आंसर हो जाएगा संपत्ति का अधिकार। अगला सवाल है, प्रसिद्ध सांची स्तूप कहां स्थित है? रायसेन, भोपाल, सतना, सागर। सांची स्तूप। और एक चीज और बताओगे, सांची के स्तूप कौन से कितने रुपए के नोट के ऊपर तस्वीर है पीछे की तरफ? सांची का स्तूप जो है वो कितने रुपए के नोट के ऊपर बना है? देखो सबसे पहले तो मैं इसका उत्तर बता दूं, इसका आंसर हो जाएगा यार रायसेन में है। अब देखो दस रुपए पर कोणार्क सूर्य मंदिर है, बीस रुपए पर एलोरा है, पचास रुपए पर हम्पी है, सौ रुपए पर रानी की बाब है, दो सौ रुपए पर सांची का स्तूप है, पांच सौ रुपए पर लाल किला है, दो हजार पर मंगलयान है। भूलोगे तो नहीं? भूलोगे तो नहीं? एक बार बता दीजिए कमेंट सेक्शन में, सारे नोट की तस्वीर याद रहेंगी। सागर से 510 ईस्वी में भानुगुप्त का एक अभिलेख मिला है, उसको एरण अभिलेख बोलते हैं, और ये सती प्रथा का, ये सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य है। सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य भानुगुप्त का एरड़ अभिलेख है, 510 ईस्वी पूर्व पुराना, जो मिला है सागर से मध्य प्रदेश की। सतना भी मध्य प्रदेश में है। भरहुत स्तूप, भरहुत स्तूप यहीं पर स्थित है। भोपाल बेतवा नदी के किनारे स्थित है। भोज सागर ताल, राजा भोज हवाई अड्डा, भारत भवन सब भोपाल में स्थित है। अगला सवाल, जैन धर्म के पहले तीर्थंकर जो हैं ऋषभ देव जी, इनका प्रतीक चिन्ह भैया क्या है? बोलोगे भाई जैन धर्म के पहले तीर्थंकर ऋषभ देव जी का प्रतीक चिन्ह क्या है? देखो भाई कितने तीर्थंकर हुए हैं, एक से लेकर के 24 तक। हमको इनके बारे में जानकारी नहीं मिलती है, उतनी थोड़ी बहुत मिलती है। 22 तक हमें बहुत कम जानकारी ना के बराबर, प्रामाणिकता संदिग्ध लगती है। लेकिन तेईसवें नंबर के तीर्थंकर पार्श्वनाथ जी, पार्श्वनाथ जी और चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर महावीर स्वामी जी के बारे में हमको जानकारी मिलती है, ठीक है। लेकिन ऋषि ऋषभदेव संस्थापक हैं और उनका प्रतीक चिन्ह साण है। और जो महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह है, जो वास्तविक संस्थापक कहे जाते हैं, शेर है। और पार्श्वनाथ जो तेईसवें तीर्थंकर हैं, इनका प्रतीक चिन्ह सर्प फण यानी कि सांप का फण है। याद रहेगा भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का पहला भूमिगत railway कौन सा है? पहला मेट्रो, पहला भूमिगत railway कौन सा है? कोलकाता, चेन्नई, मुंबई या दिल्ली? फटाफट आंसर करोगे भैया प्यारे विद्यार्थियों, एक बार तेजी से आंसर कीजिए। देखो शेयर सारे लोग एकदम जबरदस्त तरीके से करो और यहां पर क्वेश्चन को समझोगे बहुत बेहतरीन तरीके से। जो भूमिगत railway है वो भूमिगत railway उन्नीस सौ चौरासी में शुरू हो गया भारत में, पहला कलकत्ता, 2002-3 में दिल्ली में आता है, ठीक है भाई। अब तो लगभग हर जगह है, मुंबई में भी है, लखनऊ में भी है, हर जगह लगभग मेट्रो हो गया है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसी एक जोड़ों की दोनों बीमारियां बैक्टीरिया से होती हैं? देखो यार, बीमारी जब भी हम लोग बात करते हैं, कुछ क्वेश्चन मैंने मिक्स भी डाले हैं इसलिए ताकि आप एकदम फ्री होकर के पढ़ें, ठीक है। बीमारियां एक तो जीवाणु से होने वाली बीमारी होती हैं, एक विषाणु से होने वाली बीमारी होती है, एक कवक से होने वाली बीमारी होती है, और चौथी प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी होती है। ये चार बीमारियां हैं, ठीक है भाई। अब यहां पर ध्यान रखोगे कि जो आपकी विषाणु से होने वाली बीमारियां हैं, वायरस से, याद रखिएगा, एड्स है वायरस से होने वाली, फ्लू है वायरस से होने वाली, ठीक है, ये सब आपकी वायरस से। जीवाणु से पूछेंगे टीबी है, टाइफाइड है, ये सब जीवाणु से होने वाली हैं। प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारियों की बात करते हैं, मलेरिया, ये प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है। और जो दोनों जोड़े की हैं वो हो जाएगी आपकी साल्मोनेला टाइफोसा, इसके बैक्टीरिया का नाम है। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस इसके बैक्टीरिया का नाम है। क्षय रोग जिसको टीबी बोलते हैं, तपेदिक भी बोलते हैं, यक्षमा भी बोलते हैं, ठीक है। देखो ये भी वायरस, ये भी वायरस, ये सब वायरस हो जाती है, तो इसलिए ये नहीं हो सकता है। अगला सवाल है, कौन सा लोक नृत्य वेस्ट बंगाल से रिलेटेड है? वेस्ट बंगाल से रिलेटेड भैया कौन सा है? फटाफट शेयर जरूर करते रहिएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जितने लोग हैं सभी लोग शेयर जरूर करेंगे session को। कौन सा लोक नृत्य वेस्ट बंगाल से रिलेटेड है? देखो यक्षगान कर्नाटका का है तो ये तो होगा नहीं। घूमर राजस्थान का है, घुमुरा उड़ीसा का है, होगा नहीं। ओणम एक उत्सव है जो केरला का है, होगा नहीं। आंसर हो जाएगा बाउल्स, ये आपका वेस्ट बंगाल का है। दूसरी बात, आपका वेस्ट बंगाल का एक जतरा भी है, जतरा नृत्य भी है। अगला सवाल है भाई, किस वायसराय को ओवन मेरेडिथ के नाम से जानते हैं? ओवन मेरेडिथ, ओवन मेरेडिथ के मतलब होता है जो साहित्य के क्षेत्र में बड़ा पारंगत आदमी हो, लेखक हो, निबंधकार हो, आलोचक हो, इसलिए उसको ओवन मेरेडिथ कहते हैं। और एक ऐसा गवर्नर जनरल है लॉर्ड लिटन, इसको हम लोग ओवन मेरेडिथ कहते हैं, ठीक है। कर्जन के समय में 1905 में बंगाल का विभाजन होता है। बंगाल विभाजन जो है वो 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय में होता है। दूसरी बात, दूसरी बात याद रखिएगा, और ये जब विभाजन निरस्त होता है 1911 में निरस्त भी होता है। मेयो के समय में पहली जनगणना 1872 में हुई, ये मेयो के समय में पहली जनगणना होती है 1872 में, लेकिन ये नहीं डिसाइड कर पाते हैं दोबारा से कब होगी। तो रिपन बाबू जो हैं ये पहली 10 वर्षीय जनगणना कराते हैं 1881 में। सारे के सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे भाई। हाँ, तो एक बार कमेंट सेक्शन में थम्स अप जरूर करके बताइए भाई। कुची कला फॉल्स, ये जो वाटरफॉल है ये किस राज्य में है? बिल्कुल देख सकते हो लैब असिस्टेंट वाले आपके जी के बहुत आता है। बिल्कुल मैं समझ गया, टेक्नीशियन वाली पोस्ट जो होती है, बिल्कुल मैं समझ गया भाई। शेयर सारे लोग करते रहिएगा session को।
जितने लोग जुड़े हुए हैं एक बार सारे लोग session को भैया शेयर जरूर करते रहेंगे। देखो बहुत बेहतरीन सवाल है। कुची कला वाटरफॉल की बात करते हैं तो ये आपका कर्नाटका में है और ये आपका सबसे ऊंचा वाटरफॉल भारत का हम लोग कह देते हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा, कर्नाटक में है और शिमोगा जिले में है, याद रखिएगा। ओलंपिक पदक और राजीव गांधी खेल रत्न जीतने वाली पहली महिला, अब इसका नाम हो गया है मेजर ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार अब इसका नाम हो गया है भैया। ठीक है, अब हटा दिया गया इसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न। एकमात्र महिला है कर्णम मल्लेश्वरी जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी जीती है, पहली महिला, पहली महिला, एकमात्र महिला नहीं कहेंगे। और पहली महिला ओलंपिक में पदक जीतने वाली भी कर्णम मल्लेश्वरी है। ठीक है, याद रहेगा। चलिए, अगर सवाल पूछा जाएगा एकमात्र जिम्नास्ट जिसने राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, या अब लिख करके आ जाए यार ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, तब आप लगाओगे क्या बताओगे, एकमात्र जिम्नास्ट कौन है? बहुत प्रसिद्ध हैं, चौथे नंबर पर रही थी लास्ट ओलंपिक में। आंसर आप लोग कीजिएगा, दीपा कर्माकर। ठीक है, मैं बता दे रहा हूं। चलिए, गणतंत्र की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? गणतंत्र, भैया सारे लोग यार शेयर और लाइक तो कर दो भाई, जितने विद्यार्थी हमारे जुड़े हुए हैं एक बार लाइक और शेयर तो बनता है भैया। देखो यार, गणतंत्र की जो अवधारणा है वो आपकी ली गई है कहां से? फ्रांस के संविधान से। ठीक है, अमेरिका से प्रेसिडेंट का पद लिया गया है, वाइस प्रेसिडेंट का पद लिया गया है, फंडामेंटल राइट लिया गया है, ये सब आपका अमेरिका से लिया गया है। ठीक है, ब्रिटेन की राजधानी की बात करोगे तो ब्रिटेन की राजधानी भैया लंदन है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, चापेकर ब्रदर्स मर्डर्ड, यानी कि चापेकर बंधु ने हत्या की किसकी? जैक्सन, कर्जन वाइली, सैंडर्स या एक प्लेग कमिश्नर था रेंड? बताओगे भाई। देखो सैंडर्स को तो मारा था एचएसआरए के सदस्यों ने, वहीं मारा जहां पर लाला जी की लाठी चार्ज हुई थी, और वो था लाहौर का additional superintendent of police JP Saunders. Bhagat Singh, Rajguru, Sukhdev, Chandrashekhar आया, इन सभी लोगों ने घेर के सैंडर्स को गोली मार दी और सैंडर्स मर गया, पता भी नहीं चला। वो तो बाद में जब जयगोपाल गवाही देता है, गद्दारी करता है, तब जाकर के इन लोगों के ऊपर सैंडर्स की हत्या का केस चलता है। उसी के आरोप में भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव इन सबको लाहौर सेंट्रल जेल में फांसी की सजा 23 मार्च 1931 को होती है। तो सैंडर्स तो होगा नहीं, चापेकर से कोई लेना देना नहीं इनका। ठीक है, आंसर हो जाएगा प्लेग कमिश्नर रेंड की हत्या चापेकर ने की थी। ठीक है, अगला सवाल है, कौन सा राज्य भूटान को स्पर्श नहीं करता? बहुत बढ़िया सवाल है।
हमने आपको बहुत सारे कोड बताए हैं। क्या क्या कोड बताए हैं? नेपाल से लगने वाले राज्य सुब्बू हैं और म्यांमार में रहती हैं अरुणा मामी। अरुणा मामी म्यांमार में रहती हैं। फिर मैंने बताया भूटान के लोग साहब को कहते हैं साहब। पाकिस्तान का कोड बताया हमने पंगुराज, ठीक है। और बांग्लादेश का कोड बताया हमने टाइम एएम पीएम। भैया याद है? हाँ या नहीं? भूल गए तुम लोग। अभी geography का दो दिन पहले session लिया था इंडियन geography का, रिपीट नहीं करूंगा, केवल साफ वाला बताए दे रहा हूं। देखिएगा इंडियन geography वाले session को दो दिन पहले लिया था, उसमें सारी चीजें बताई हैं मैंने। सिक्किम, असम, अरुणाचल, बंगाल ये भूटान की सीमा को स्पर्श करते हैं। मेघालय से कोई लेना देना नहीं है भैया, मेघालय नहीं स्पर्श करता है। नेपाल वाला सिक्किम, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बंगाल, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये सब हो गया भाई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आरबीआई के सबसे अधिक समय तक गवर्नर कौन थे? फटाफट आंसर करोगे भाई। आरबीआई मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, एक अप्रैल 1935 को बना, हिल्टन यंग कमीशन की अनुशंसा पर बनाया गया। लेकिन जो शुरुआती हेडक्वार्टर जो था वो कलकत्ता था, क्योंकि अंग्रेजों का केंद्र क्या था? कलकत्ता था, तो इसीलिए शुरुआती हेडक्वार्टर कलकत्ता रखा गया। 1937 में हेडक्वार्टर ट्रांसफर होकर के आ जाता है मुंबई, और पहले गवर्नर बनते हैं ऑसबोर्न स्मिथ, पहले इंडियन गवर्नर बनते हैं सी डी देशमुख, सबसे अधिक समय तक बेनेगल रामाराव जो प्रश्न में पूछा गया है, सबसे कम समय तक रहते हैं अमिताभ घोष। क्लियर हुआ भैया, हाँ या ना? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में सारे लोग बता देंगे यस करके। मेरे प्यारे विद्यार्थियों यस करके बताइए भैया जल्दी से, बोलोगे? बेहतरीन तरीके से क्लियर हुआ। शेयर सब लोग कर देंगे session को। अगला सवाल एकदम शेयर कीजिए जबरदस्त तरीके से भाई। विश्व टेलीविजन दिवस कितनी तारीख को मनाते हैं? World television day, world hello day, दोनों के दोनों हम लोग 21 नवंबर को मनाते हैं, दोनों, world television day and world hello day. 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे, ठीक है, 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस और 26 नवंबर को ही हम लोग संविधान दिवस के रूप में भी मनाते हैं। अगला सवाल है, डीपीटी का जो टीका है वो कौन सी बीमारी के लिए नहीं है? डी से हो गया यार डिप्थीरिया, क्या हो गया? डिप्थीरिया, मैं लिखे दे रहा हूं। पी से हो गया पर्टूसिस, पर्टूसिस मतलब काली खांसी। टी से हो गया टिटनेस, ये हो गया भाई तीनों टीका। और कौन सा नहीं है? देखो प्लेग के लिए क्या डीपीटी लगाया जाता? बिल्कुल नहीं, लेकिन प्लेग पूछा गया ssc cgl में। एक बीमारी को हम लोग कहते हैं ब्लैक डेथ, क्या कहते हैं? ब्लैक डेथ। उस बीमारी को हम लोग प्लेग को ब्लैक डेथ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताउन और पेस्ट, ताउन और पेस्ट के नाम से किस बीमारी को जाना जाता है? ताउन और पेस्ट के नाम से किस बीमारी को जाना जाता है? एक बार तेजी से आंसर कीजिएगा भाई, फास्ट, बेहतरीन तरीके से। देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है। ताउन और पेस्ट हम लोग प्लेग को कहते हैं, पास्चुरेला पेस्टिस से होता है। एड्स का डायग्नोज टेस्ट है, पहले सबसे पहले वायरस जान लोगे एड्स का, एचआईवी, और एलिजा टेस्ट से पहचान होती है, ठीक है। गलसुआ को हम लोग मम्स बोलते हैं, मम्स, ठीक है। इसमें गलसुआ में स्वेलिंग आ जाती है पैरोटिड ग्रंथियों में, पैरोटिड ग्रंथियों में। ट्रैकोमा जो है ये आंख को प्रभावित करती है। किसको प्रभावित करती है ट्रैकोमा? ट्रैकोमा भैया आंख को प्रभावित करती है, याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In which text where are the rules of Jain monks? जो जैनों के जो नियम हैं भिक्षुओं के, वो किसमें दिए गए हैं? देखो ये हेमचंद्र का है, ये जो है भैया हेमचंद्र का ग्रंथ है परिशिष्ट पर्वन। और जो जैन साहित्य है, जो आपका जैन साहित्य है, उस जैन साहित्य को आगम कहते हैं। और याद रखिएगा जैन धर्म दो भागों में बंटता है, एक शाखा हो जाती है श्वेतांबर और दूसरी शाखा हो जाती है दिगंबर। जो भिक्षुओं के नियम हैं वो आचरांग सूत्र में, ठीक है, याद रहेगा। जैन साहित्य कहलाता है आगम के नाम से, नियम दिए गए हैं आचरांग सूत्र में। श्वेतांबर दिगंबर दो संप्रदाय हो जाते हैं, श्वेतांबर के नेता स्थूल बाहु हैं, दिगंबर के नेता भद्रबाहु हैं, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है, याद रहेगा। पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? आचरांग सूत्र। अगला सवाल है, पाटलिपुत्र किसने स्थापित कराया था? क्या आंसर होगा भाई? आनंद आ रहा भैया सारे विद्यार्थियों को, हाँ या ना एक बार बता दीजिएगा। आनंद आ रहा है सभी विद्यार्थियों को, बोलोगे भाई? पवन कह रहे हैं सर बारात आ गई है और जा रहा हूँ, डीजे बज रहा है, लगता है पार्टी अमीर है गुरुजी। जाओ भैया डीजे सुनो जाके, जाओ जाओ, डीजे के ऊपर ध्यान है उनका। पाटलिपुत्र की जो स्थापना है वो बच्चे की है उदयन ने, ठीक है। और कनिष्क कुषाण वंश का एक प्रसिद्ध शासक है, इस कनिष्क का सिल्क रूट पर भी अधिकार था, सिल्क रूट पर भी अधिकार था इसका, याद रखना है, ठीक है भाई। कालाशोक जो है ये शिशुनाग वंश का है। किस वंश का होता है? शिशुनाग वंश का होता है। अगला सवाल है भाई, सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? आंसर क्या होगा बोलिए भाई। सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? देखो भाई, सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला हो जाता है आपका दमन, ठीक है। कानपुर कौन सी नदी? गंगा है यहां पर। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहां? कानपुर में। राष्ट्रीय शर्करा संस्थान कहां? शर्करा संस्थान भी भैया कानपुर में, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, मथुरा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? लियाकत अली, कुंवर सिंह, मौलवी अहमदुल्ला या देवी सिंह? मथुरा में बोलिए भैया सारे लोग, मथुरा में नेतृत्व किसने किया? बहुत बढ़िया, वर्ल्ड ब्लॉक, बहुत शानदार, दशरथ सरदार, उदय प्रभाकर तिवारी, बरखा, बहुत बेहतरीन। कह रहे हैं ग्रीन पार्क स्टेडियम भी है, फिर कहोगे वो एक नया ब्लू वर्ल्ड भी बना है वहां पर ना, ब्लू वर्ल्ड भी तो बन गया, बहुत बड़ा पार्क, कहोगे वो भी है। फिर कहोगे वहां रेप मोती शॉपिंग मॉल भी है सर। तो ये आप गिनाने पे आ जाओगे तो सब गिनाओगे, ठीक है। लेकिन जो फेमस चीजें हैं वो जरूर मैंने बता दी, जो एग्जाम में आती हैं, एग्जाम ओरिएंटेड है। मथुरा में देवी सिंह इसका नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है भाई। चलिए, अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ, वायसराय लॉर्ड केनिंग है, और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय में इंग्लैंड का प्रधानमंत्री पॉमस्टन है। अगला सवाल, उच्च न्यायालय के वेतन और भत्तों का भुगतान किया जा सकता है कहां से? उच्च न्यायालय की बात की गई है, कहां से किया जा सकता है भाई? बोलिए सारे लोग फास्ट। उच्च न्यायालय के जो वेतन भत्ते हैं उनका भुगतान भैया कहां से किया जा सकता है? आंसर क्या होगा? बेहतरीन तरीके से आंसर कीजिए। उच्च न्यायालय के वेतन और भत्तों का जो भुगतान है वो भैया किया जा सकता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, ठीक है। इंडिया से नहीं, राज्य का मामला है, उच्च न्यायालय राज्य का है तो स्टेट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति क्या राष्ट्रपति करते हैं, प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति या संसद के दोनों सदन मिलकर? बोलोगे भाई फर्स्ट।
बोलो भाई। ये करेगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि लोकसभा के सभी सदस्य मिलकर के करते हैं, लोकसभा के सभी सदस्य करते हैं निर्वाचित। जैसे वर्तमान में सत्रहवीं लोकसभा चल रही है, उसके अध्यक्ष हैं ओम बिरला। ठीक है, अगला सवाल है भाई, उपराष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से लिया गया है? आर्टिकल नंबर 63 में उपराष्ट्रपति का वर्णन है। और पहले उपराष्ट्रपति हमारे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब होते हैं और पहले मुस्लिम उपराष्ट्रपति हमारे डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब होते हैं। ठीक है, लगातार दो बार बनने वाले राष्ट्रपति दो लोग हैं, एक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब होते हैं, दूसरे डॉक्टर हामिद अंसारी। ये लगातार दो बार बनते हैं। और उपराष्ट्रपति का जो पद है वो लिया गया अमेरिका के संविधान से, राष्ट्रपति का पद भी अमेरिका के संविधान से ही लिया गया है। ठीक है भाई, चलिए अगला सवाल है, मौलिंग नेशनल पार्क किस राज्य में है? मौलिंग, बोलो भैया, मौलिंग नेशनल पार्क जो है वो किस राज्य में है? आंसर कीजिएगा। सारे लोग एक बार session को भैया लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। जितने लोग जुड़े हुए हैं सारे लोग यार लाइक करो भाई और शेयर कीजिए एक बार अधिक से अधिक, हर एक ग्रुप में शेयर कर दीजिए। ठीक है, मौलिंग नेशनल पार्क आपका स्थित हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। डफला पहाड़ी कहाँ है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। ठीक है भाई, याद रहेगा। इसका पुराना नाम क्या था? NEFA, north east frontier agency भैया नेफा नाम है। मध्य प्रदेश की जब हम बात करते हैं तो मध्य प्रदेश की राजधानी सारे लोग जानते हो यार, भोपाल मध्य प्रदेश की कैपिटल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। रेक्टिफायर परिवर्तित करता है एसी को डीसी में, डीसी को एसी में, हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में, लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में, क्या होगा भाई? बोलिए सारे लोग। तेजिंदर, कुमावत, सोफिया, बहुत बढ़िया, बरखा वर्मा, सारे लोग आंसर करिए एक बार तेजी से। प्यारे विद्यार्थियों, जितने लोग जुड़े हुए हो यार, तेजी से आंसर करोगे प्रश्न का सही उत्तर भैया क्या हो जाएगा?
देखो भाई, रेक्टिफायर ये एसी को डीसी में बदलता है। आईसी चिप्स का आविष्कार किसने किया? आईसी चिप्स, फटाफट आंसर कीजिए भाई, फास्ट। आईसी चिप्स का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट, और इसका आविष्कार किया है जैक्स किल्बी ने। ठीक है भाई। लुई पास्चर ने रेबीज का टीका बनाया, इसने क्या किया? रेबीज का टीका बनाया। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया भाई जैक्स किल्बी आंसर। किसने एलसीडी प्रोजेक्टर का आविष्कार किया? Jean Dogolf, Martin Cooper, Alexander Fleming या गुग्लिएल्मो मार्कोनी? बोलिए भाई सारे लोग, बोलिए आदर्श सोनी। देखो भैया बहुत बढ़िया सवाल है, कभी भी पूछा जाएगा एलसीडी प्रोजेक्टर तो इसका आविष्कार भैया किया जीन डोगोल्फ। मार्टिन कूपर को फादर ऑफ मोबाइल फोन कहते हैं। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन का आविष्कार किया। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, प्रागैतिहास के पिता के रूप में किसको जानते हैं? Robert Bruce Foote, Alexander Cunningham, Alexander Fleming या लुई पास्चर? किसको कहते हैं भाई? वो बता रहे हैं मार्टिन कूपर सर। अरे भैया मार्टिन कूपर कहा होगा, फादर ऑफ मोबाइल फोन है मार्टिन कूपर। देखो यार, प्रागैतिहास के जो पिता हैं ये आप क्या माने जाते हैं प्यारे विद्यार्थियों? रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट को कहते हैं। किसको कहते हैं? रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट को प्रागैतिहास का पिता कहते हैं। ठीक है, ये पेनिसिलिन वाले हैं, ये रेबीज वाले हैं। अंत्योदय दिवस कब मनाते हैं? हमने बहुत बार बताया है, वर्ल्ड एड्स डे मनाते हैं एक दिसंबर को। चौदह नवंबर को डायबिटीज डे, बाल दिवस, सात अप्रैल को स्वास्थ्य दिवस, पच्चीस सितंबर को अंत्योदय दिवस और दीनदयाल उपाध्याय के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में। किस वर्ष में बंगाल को फिर से जोड़ा गया? द बंगाल जो डिवाइड हुआ था 1955, 1905 में, उसको दोबारा से रीयूनिटाइज कब हुआ?
देखो भाई, बंगाल जो जोड़ा जाता है वो 1911 में, ठीक है। 1909 में मार्ले मिंटो सुधार होता है, ठीक है भैया। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गिब्सन डेजर्ट ये किस देश में है? इंडिया में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में या ब्राजील में? कल हमने मैपिंग कराई थी, उसमें बताया भी था। गिब्सन, सिम्पसन, नूबियन सब बताया था मैंने। तो एक बार बताओगे भैया फास्ट, क्या आंसर हो जाएगा? बिल्कुल भाई, बाइक वर्ल्ड ब्लॉक्स करें, राइट हैं। चलिए बहुत बहुत बढ़िया। देखो भाई, गिब्सन डेजर्ट आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया एकमात्र ऐसा कॉन्टिनेंट है जहां कोई ज्वालामुखी नहीं है, जहां कोई ज्वालामुखी नहीं है ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है भाई, क्लियर है। ब्राजील में सबसे सघन वन वाला देश है, सबसे सघन वन है यहाँ पर। यहाँ का एक प्रसिद्ध डांस है सांबा। और ब्राजील की अगर हम बात करेंगे, यहाँ कॉफी पोर्ट है एक, सेंटोस। यहाँ एक कॉफी सिटी भी है, उसको साओ पालो कहते हैं। साओ पालो जो है वो कॉफी सिटी है और कॉफी पोर्ट सेंटोस है, ठीक है। कैपिटल ब्रासीलिया है। भारत का दूसरा विधि अधिकारी कौन होता है? हम लोग जानते हैं हमारे यहाँ आर्टिकल नंबर 76 में प्रावधान किया गया है, अटॉर्नी जनरल पहला विधि अधिकारी है। यहाँ पर पूछा गया दूसरा, तो दूसरा इसको असिस्ट करता है सॉलिसिटर जनरल। तो solicitor general is the second law officer of India and the attorney general is the first law officer of India. Advocate general ये आपका दिया गया है आर्टिकल नंबर 165 में एडवोकेट जनरल का प्रावधान दिया गया है। सीएजी, सीएजी हमारे इंडिया के सबसे बड़े अकाउंट ऑफिसर हैं और इनका प्रावधान आर्टिकल नंबर 148 से लेकर के 151 के बीच दिया गया है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, चेराव किस राज्य के लोगों के द्वारा किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण लोक नृत्य है? चेराव, बोलोगे भैया फास्ट। चेराव जो है भैया वो कहाँ के लोगों के द्वारा किया जाने वाला एक नृत्य है?
बोलोगे भाई फास्ट जल्दी से, क्या सही उत्तर होगा इसका? देखो यार, चेराव जो है ये आपका हो जाता है मिजोरम। चेराव क्या हो जाता है? ये मिजोरम का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है। सिक्किम की राजधानी की बात करते हैं तो गंगटोक, गंगटोक सिक्किम की राजधानी है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। एक चीज और याद रखना है, अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के बीच में जो सूर्योदय का अंतर है वो दो घंटे का अंतर है। यूपीएससी ने सवाल पूछा था एक बार, ठीक है, दो घंटे बाद जब यहाँ सूर्योदय हुआ अगर पांच बजे तो तो गुजरात में सात बजे उदय होगा। असीरगढ़ किला किस राज्य में स्थित है? फटाफट आंसर करोगे भाई। असीरगढ़ का जो किला है वो आपका किस राज्य में स्थित है? एक बार तेजी से आंसर करोगे भाई, फास्ट। आप में से ऐसे कितने विद्यार्थी हैं जो अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं किसी भी कोर्स का? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में भैया बता दीजिएगा। वाई लिख करके जरूर बता देंगे जो सब्सक्रिप्शन लेने के इच्छुक विद्यार्थी हैं। हमारा कोड जरूर लगाइए और हमारे प्लस ग्रुप से जुड़िए। मैं इसलिए बोल रहा हूं, ए बी सर टेन कोड है मेरा, इस कोड का प्रयोग जरूर करना है आप लोगों को, ठीक है। असीरगढ़ का किला कहाँ है भाई? मध्य प्रदेश में, ठीक है, याद रहेगा। और इसी किले को सोलह सौ एक में अकबर का अंतिम अभियान था, सोने की चाबियों से खोला था, ठीक है भाई। शंकराचार्य मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? शंकराचार्य मंदिर बोलोगे भाई। अशोक सब्सक्रिप्शन लेने के इच्छुक हैं, रोहित कौन सा लेना चाहते हो भैया अशोक? कोड हमारा लिख लिया है आप लोगों ने, हाँ या ना? जिन लोगों ने कोड नहीं लिखा है भैया लिख लेना, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बड़ा बड़ा सा कैपिटल लेटर में बगैर किसी स्पेस के ए बी सर टेन कोड लगाना है, ठीक है। जो भी सब्सक्रिप्शन लेने वाले विद्यार्थी हैं कोड में गलती मत कीजिएगा, ठीक है अशोक बाबू।
इसका आंसर हो जाएगा भाई आपका जम्मू कश्मीर में शंकराचार्य मंदिर स्थित है। अब अगर कभी आपसे सवाल पूछा जाएगा जम्मू शहर जो है वो आपका किस नदी के किनारे स्थित है, तो तवी नदी के किनारे जम्मू शहर स्थित है। ठीक है भाई, चलिए अगला सवाल है आप लोगों का, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर हवाई अड्डे के बारे में जानकारी पूछी गई है, आंसर कीजिएगा। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर हवाई अड्डा। ठीक है भाई, लेट्स फेस, मेरी बात समझ गया भाई सारे लोग। देखो यार, बाबा साहब अंबेडकर हवाई अड्डा जो है ये नागपुर में है, नागपुर यानी कि महाराष्ट्र। ठीक है भाई, वेस्ट बंगाल की बात करेंगे कोलकाता कैपिटल हो जाती है। और वेस्ट बंगाल की अगर हम और बात करते हैं तो बिल्कुल याद रखना है जो वेस्ट बंगाल है वो एकमात्र महिला सीएम यहीं की हैं, महिला सीएम यहीं की हैं पूरे इंडिया में। बोलना ही है पुस्तक किसने लिखी? रवीश कुमार, नरेंद्र मोदी, चेतन भगत, वेंकैया नायडू। बोलना ही है, बोलो भाई फास्ट। बोलना ही है पुस्तक ये किसके द्वारा लिखी गई, प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? देखो यार, बोलना ही है पुस्तक जो लिखी गई है ये लिखी गई है रवीश कुमार के द्वारा, और एग्जाम वॉरियर जो लिखी गई है वो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, ज्योतिपुंज नरेंद्र मोदी के द्वारा। ये तो बहुत प्रसिद्ध राइटर हैं। Three mistakes of my life, five point someone, ये सारी की सारी इन्हीं की रचनाएं हैं। नटराज मंदिर किस राज्य में है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना। नटराज मंदिर भैया किस राज्य में है? एक बार तेजी से आंसर कीजिएगा। नटराज मंदिर तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या तेलंगाना? क्या सही उत्तर होना चाहिए भैया? फटाफट आंसर करोगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। नटराज मंदिर आपका स्थित हो जाता है तमिलनाडु में। कहां पर स्थित हो जाता है भैया? तमिलनाडु में। केरल की बात करेंगे, सबरीमाला मंदिर है, शांत घाटी है, बेम्बनाथ झील है, वेली झील है, सबसे अधिक साक्षरता, सबसे अधिक लिंगानुपात केरल। कर्नाटक की बात करेंगे, बनेरघट्टा नेशनल पार्क है, नागरहोल नेशनल पार्क है, यक्षगान लोक नृत्य है, निमहंस एशिया का एकमात्र हॉस्पिटल है यहीं पर। तेलंगाना की स्थापना की बात करेंगे 2 जून 2014। अगला सवाल, रामचंद्र पांडुरंग राव ये किसका नाम था? रामचंद्र पांडुरंग राव अगर नाम पूछा जाएगा तो वो नाम हो जाता है भाई तात्या टोपे का।
अगला सवाल है, भाई लहना जी के नाम से किसको जानते हैं? गुरु अंगद जी, जो कि गुरु नानक के, गुरु नानक जी के कहते हैं शिष्य थे, जो लहना के नाम से कहा जाता है, आगे चल करके गुरु अंगद के नाम से प्रसिद्ध हुए। गुरुमुखी लिपि गुरु अंगद के द्वारा दी गई थी। आदि ग्रंथ का संकलन गुरु अर्जुन देव ने किया था। अमृतसर शहर की स्थापना गुरु रामदास जी ने की। और लवन पद्धति, हिंदुओं और सिखों के विवाहों की जो पृथक प्रणाली थी लवन पद्धति, गुरु अमरदास जी ने चलाई। और अकाल तख्त बंगा की स्थापना गुरु हरगोबिंद सिंह साहब ने की थी। अगला सवाल है, स्वरूप रानी जो है वो माता थी किसकी? जयप्रकाश नारायण, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना मोहम्मद अली या महात्मा गांधी? बोलोगे भाई? देखो बहुत बढ़िया सवाल है यार। स्वरूप रानी जो माता थी वो पंडित जवाहरलाल नेहरू की, जिनको हम लोग चाचा नेहरू के नाम से जानते हैं, और जयप्रकाश नारायण को हम लोग लोकनायक के नाम से जानते हैं। ठीक है भैया, क्लियर है। अगला सवाल है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना किस वर्ष हुई? देखो एक है आपका बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई, ये जो बीएसई है भैया ये आपका 1875 में बना है, एशिया का सबसे पुराना। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज बना है उन्नीस सौ बानवे में। अट्ठानवे में आपका defence research development organisation DRDO की स्थापना हुई। उन्नीस सौ चौवन में जो बना है यह उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न की शुरुआत होती है। उन्नीस सौ चौवन में आपके भारत रत्न की शुरुआत होती है। पॉइंट भी आप लोगों को याद रखना है, महत्वपूर्ण पॉइंट है। यहां तक सबको क्लियर हुआ, हाँ या ना? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में भाई सारे लोग बताइएगा जल्दी से फास्ट, कितने लोग जुड़े हुए हैं एक बार तेजी से यहां तक बताएंगे, क्लियर हुआ सभी लोगों को? ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका आंसर हो गया 1992। अगला सवाल है, डेरा बाबा नानक गुरुद्वारा, डेरा बाबा जो नानक गुरुद्वारा है ये भैया कहाँ स्थित है? डेरा बाबा नानक गुरुद्वारा जो है ये आपका कहाँ स्थित है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? डेरा बाबा नानक गुरुद्वारा गुरदासपुर में है, तो आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। जातक कथाओं का संबंध अभिधम्म पिटक से है नहीं, इनसे है नहीं, इनसे है नहीं, खुद्दक निकाय, ये बौद्ध ग्रंथ ये भी है, ये भी है। अभिधम्म पिटक की रचना भैया मोग्गलपुत्त तिस्स ने की है। किसने की है? मोग्गलीपुत्त तिस्स के द्वारा अभिधम्म पिटक की रचना की गई थी। ये पॉइंट आप लोगों को भैया एकदम क्लियर होना चाहिए, ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल ये हो गया खुद्दक निकाय। अगला सवाल है, काण संहिता का जो संबंध है वो किससे है? काण संहिता किसका एक भाग है? फटाफट आंसर कीजिए सारे लोग जल्दी से फास्ट।
तेजी से बच्चे आंसर कीजिएगा, काण संहिता का संबंध जो है वो किससे है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? देखो भाई, काण संहिता के संबंध की अगर बात करते हो तो काण संहिता का संबंध जो है वो आपका हो जाता है यजुर्वेद से। जब भी वेदों की बात करते हैं तो रायसा कोट जानते हैं हम लोग, ये कोट तो जानते हो भैया, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये आपका क्रम से है सबसे पुराना, उसके बाद उसके बाद सबसे अंत में अथर्ववेद, ठीक है। ताजमहल का पूर्वगामी किसे कहा जाता है? ताजमहल का पूर्वगामी कहने का एक आधार है। ताजमहल पूरा सफेद संगमरमर से बना है। हुमायूं के मकबरे में पहली बार इनके जो गुम्बद बने मकबरे में, वो गुम्बद सफेद संगमरमर के बने, तो इसीलिए इसको ताजमहल का पूर्वगामी कहते हैं। हालांकि पूर्णतः संगमरमर से निर्मित पहला मकबरा अगर पूछा जाएगा पूर्णतः, तो ये नूरजहां के पिता गयास बेग जो थे, जो कि आगे चल करके एतमादुद्दौला के नाम से प्रसिद्ध हुए, इनका पूर्णतः संगमरमर से निर्मित पहला मकबरा है। लेकिन ताजमहल का प्रोटोटाइप पूछा जाएगा तो हुमायूं का मकबरा। अब मकबरे की बात आई है तो ऐसे याद करो यार, देखो बाबर काबुल, हुमायूं दिल्ली, अकबर सिकंदरा, शाहजहां आगरा, जहांगीर शाहदरा लाहौर, औरंगजेब दौलताबाद, ठीक है, शेरशाह का सासाराम, बीच में शेरशाह अफगान आता है तो वो उसको भी याद कर लीजिए। अगला सवाल, दिल्ली में किस सूफी की दरगाह है? दिल्ली में भैया किस सूफी की दरगाह है? एक बार तेजी से आप लोग आंसर करेंगे फास्ट। देखो भाई, दिल्ली में अगर सूफी की दरगाह पूछी जाएगी तो दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन railway स्टेशन पर निजामुद्दीन औलिया की दरगाह है, जिनको हम लोग महबूब इलाही कहते हैं। निजामुद्दीन औलिया को महबूब इलाही भी कहा जाता है। मुइनुद्दीन चिश्ती साहब ख्वाजा साहब के नाम से जाने जाते हैं, गरीब नवाज भी कहा जाता है इनको। इनकी दरगाह अजमेर शरीफ में है भाई। बहाउद्दीन जकारिया की जो दरगाह है वो मुल्तान में है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत में नहीं आया था? नियार्कस, ऑनेसिक्रेटिस, डाइमेकस या अरिस्टोबुलस? कौन नहीं आया था सिकंदर के साथ? देखो सिकंदर के साथ इनसे कोई लेना देना नहीं, क्योंकि यह सीरिया के राजा हैं। सीरिया के राजा थे एंटियोकस, एंटियोकस उसका राजदूत है डाइमेकस, और ये डाइमेकस बिंदुसार के दरबार में आता है, बिंदुसार के दरबार में आता है, याद रखना। क्लियर है भैया यहां तक? कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? तो एक बार जल्दी से आप सारे लोग बताओगे भाई फटाफट से, तेजी से। यहां तक भैया क्लियर? कोई डाउट, कोई दिक्कत किसी भी विद्यार्थी के मन में? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आंसर हो गया डाइमेकस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सही है इसमें से? सबसे लंबी तरंग दैर्ध्य एक्स किरण है, बिल्कुल गलत है। उच्चतम आवृत्ति अल्फा की बिल्कुल गलत है। न्यूनतम भेदन क्षमता गामा की बिल्कुल गलत है। क्यों? आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं सही है। क्यों? समझिएगा। सबसे लंबी जो वेवलेंथ है भैया वो रेडियो वेव्स की है, और जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है वो गामा रेजेस की है, और जो लोएस्ट आपका पिंटरेशन पावर है जो कह सकते हो वो आपका हो जाता है अल्फा किरणों की। ठीक है, अगला सवाल है, निकलसन ने किसका आविष्कार किया? बैरोमीटर, हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर या यूडियोमीटर? फटाफट आंसर करोगे भाई, फास्ट। जितने लोग जुड़े हुए हैं एक बार तेजी से आंसर करोगे भैया, फास्ट। फटाफट आंसर कीजिए सारे के सारे विद्यार्थी। देखो भाई बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है। कुछ लोगों के कमेंट बच्चे आज देखिए कमेंट जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पा रहे हैं मुझे कुछ लोगों के, तो इसलिए मुझे देखना पड़ रहा है मैं मोबाइल पे कमेंट आप लोगों के, ठीक है। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं भाई। बिल्कुल भैया देखो बहुत ध्यान से समझिएगा, निकलसन जो है ये आपके आविष्कारक जो हैं वो आपके हाइड्रोमीटर के आविष्कार कहलाते हैं, ठीक है। आविष्कारक हाइग्रोमीटर हम लोग जानते हैं आर्द्रता के लिए होता है, और बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब के लिए।
ठीक है भाई, चलिए तो यहीं तक हम लोग session को रखते हैं। शाम को सात बजे एक session है, उसको मिस मत करिएगा, जिसमें मैपिंग के साथ हम लोग बहुत सारे महत्वपूर्ण शानदार जानदार प्रश्न भी पढ़ेंगे। एक लंबा session रहेगा शाम को सात बजे, तो आप सभी लोग शाम को सात बजे जरूर जुड़िएगा मेरे साथ, ठीक है। हर एक विद्यार्थी शाम को सात बजे जरूर जुड़ेगा, जितने लोग भी हैं हमारे साथ। और देखो हमारे टेलीग्राम ग्रुप जरूर आप लोग ज्वाइन कीजिए, G S oblique G K by Alok sir. और ये रिपोर्ट एंड विन आप लोग देख सकते हो। session अच्छा लगा हो तो एक बार जबरदस्त तरीके से शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को बच्चे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Okay, thank you everyone.